Welcome to Green Board, मेरा नाम है Mandeep. इस वीडियो में करेंगे क्लास 10th के सब्जेक्ट मैथ्स चैप्टर नंबर 5 जिसका नाम है Arithmetic Progression. Arithmetic Progression की ये इंट्रोडक्शन वीडियो होगी, यानी कि इसमें जो भी नई एनसीईआरटी बुक है उसके अकॉर्डिंग कॉन्सेप्ट और फॉर्मूले हैं, सभी को एग्जाम्पल के साथ इस वीडियो में मैं आपके लिए एक्सप्लेन करूंगा। इसके अलावा जो भी इस चैप्टर की एक्सरसाइजेज होंगी उन सभी को अलग-अलग वीडियो में सोल्व किया गया है। सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिए गए हैं, सभी को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना। जो भी इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन है, इंट्रोडक्शन टू Arithmetic Progression, इसको शुरू करते हैं नेक्स्ट पेज से। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले जो भी चैप्टर है उसका नाम होता है गाइज Arithmetic Progression. इसकी शॉर्ट फॉर्म को कहा जाता है एपी। हम ज्यादातर एपी यानी कि शॉर्ट फॉर्म का ही यूज करेंगे। सो, क्या होती है एपी? डेफिनेशन यहां पर दी गई है, इसमें है it is a sequence of numbers such that the difference is constant है। ये नंबर्स का एक सीक्वेंस होता है जिसमें जो भी डिफरेंस होता है ना एक नंबर से दूसरे नंबर के बीच में, वो कांस्टेंट रहता है, यानी कि इक्वल रहता है। एक नंबर से दूसरे नंबर पे जाने पे डिफरेंस जो होगा वही डिफरेंस दूसरे से तीसरे नंबर पर जाने पर होगा। अब यहां पर आप कहोगे कि ये सीक्वेंस क्या होता है, तो उसके लिए भी डेफिनेशन लिखी गई है। यहां पर है it is a set of numbers arranged in a definite order. ये नंबर्स का सेट होता है जिसमें जो भी हमारे नंबर्स हैं उनको प्रॉपरली एक डेफिनेट तरीके से अरेंज किया गया होता है। जब तक एग्जाम्पल नहीं लेंगे जब तक आपको ये क्लियर नहीं होगा। तो एग्जाम्पल के लिए यहां पर है एग्जाम्पल्स ऑफ एपी, यानी कि Arithmetic Progression के यहां पर हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं। जैसे यहां पर देखो सीक्वेंस है ये 1 2 3 4 5, इसी तरह से ये चलता रहेगा 6 7 8 9 और लास्ट में 100 आ जाएगा। तो यहां पर आप देख सकते हो वन से 1 से 2 का जो डिफरेंस है 1 का है। उसके बाद 2 से 3 का डिफरेंस देखेंगे, यहां पर भी 1 ऐड होता है। 3 में 1 ऐड करने पर 4, 4 में 1 ऐड करने पर 5 है, यानी कि ये हो जाएगी हमारी एक एपी, क्योंकि यहां पर जो डिफरेंस है ना एक नंबर से दूसरे नंबर पर जाने का वो कांस्टेंट है, वो सेम है। फर्स्ट नंबर से सेकंड नंबर पर जाएंगे तो 1 का डिफरेंस है, सेकंड नंबर से थर्ड नंबर पर जाएंगे तो भी 1 का डिफरेंस है, थर्ड नंबर से फोर्थ नंबर पर जाएंगे तो भी 1 का डिफरेंस है। डिफरेंस यहां पर कांस्टेंट है, तो जो भी हमारा ये सीक्वेंस है ना ये हो जाएगा हमारा एक एपी। इसी तरह से यहां पर देखो पहला नंबर हमारा 100 है, उसके बाद 70, फिर 40, फिर 10, फिर माइनस में 20 एंड सो ऑन। इसी तरह से आगे ये नंबर चलते रहेंगे। तो ये भी हमारा एपी का एग्जाम्पल होगा, क्योंकि 100 से 70 जाने पर 30 पॉइंट्स कम हो जाते हैं, ठीक है। इसी तरह से 70 से 40 जाने पर फिर से 30 पॉइंट्स कम हो जाते हैं, 40 से 10 जाने पर 30 पॉइंट्स कम हो जाते हैं, 10 से माइनस ट्वेंटी जाता है तो फिर से 10 पॉइंट्स कम हो जाते हैं। जो भी हमारा फर्स्ट नंबर है, फर्स्ट से सेकंड, सेकंड से थर्ड, थर्ड से फोर्थ, फोर्थ से फिफ्थ, और इसी तरह से जो भी हमारे आगे वैल्यूज आएंगी सभी का जो डिफरेंस है वो कांस्टेंट है, तो ये भी हमारी एपी हो जाएगी। अब आप बताओ यहां पर जो अगली हमारी सीक्वेंस दी गई है ये एपी है या नहीं। वीडियो को रोको, कमेंट करके बताओ कि ये एपी है या नहीं। मेरा आंसर होगा कि ये एक एपी है, क्योंकि डिफरेंस जो है ना वो बिल्कुल सेम है। यहाँ से यहाँ जाने पर डिफरेंस जीरो है, यहाँ से यहाँ पर का डिफरेंस भी जीरो, यहाँ से यहाँ का डिफरेंस भी जीरो, सभी का डिफरेंस जो है वो जीरो है और जो भी हमारी ये वैल्यूज हैं इसी तरह से कंटिन्यू आगे चलती रहेंगी। तो ये वाला जो हमारा सीक्वेंस है ये भी एपी का एग्जाम्पल ही हो जाएगा। डिफरेंस जो होगा एक टर्म से दूसरी टर्म पर जाने के लिए वो सेम होना चाहिए, वो कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर क्या हुआ है हमारा, वन से टू पर जाने पर वन का डिफरेंस है, टू से थ्री जाने पर वन ऐड हो गया, थ्री से फोर जाने पर वन आ गया, फोर से फाइव जाने पर वन आ गया। तो जो डिफरेंस है वो कांस्टेंट आ रहा है, तो वही सारे सीक्वेंस हमारे एपी हो जाएंगे। अब बात करेंगे एपी के टाइप्स की। एपी के दो टाइप होते हैं, यहां पर हमें दिया है types of AP, finite AP और इनफाइनाइट एपी। दोनों को एक एक करके समझ लेते हैं, दोनों का एग्जाम्पल भी आपको मैं बताऊंगा। तो यहां पर दिया है the AP has limited terms called infinite AP. जो भी हमारी सीक्वेंस में ये नंबर्स होते हैं इनको टर्म्स कहा जाता है, ठीक है। ये हमारी फर्स्ट टर्म, ये हमारी सेकंड टर्म, ये हमारी थर्ड टर्म, ये हमारी फोर्थ टर्म। जो भी हमारी टर्म्स होती हैं ना वो लिमिटेड टर्म्स हो, यानी कि उन टर्म्स का कहीं ना कहीं पर जाके एंड होगा, कभी ना कभी हमें लास्ट टर्म मिलेगी। तो ऐसे एपी को कहा जाता है फाइनाइट एपी। और इनफाइनाइट एपी में दिया है the AP has unlimited terms called infinite AP. ऐसी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन जिसकी इनफाइनाइट टर्म्स होती हैं, अनगिनत टर्म्स होती हैं, जिसका अंत कहीं पर भी नहीं होता है उसकी टर्म्स का, तो उसको इनफाइनाइट एपी कहा जाता है। एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल हमने यहां पर लिए थे एपी के, इन्हीं में आप देखो हमें लास्ट टर्म यहां पर हंड्रेड मिल गई है, यानी कि इसमें जो भी टर्म्स हैं उसका कहीं ना कहीं पर हमें अंत एंडिंग मिलती है। तो ये हो जाएगी गाइज हमारी फाइनाइट एपी, क्योंकि इसकी लास्ट टर्म हमें मिल जाती है। कोई भी ऐसी एपी जिसकी लास्ट टर्म नहीं दी गई है और लास्ट में इस तरह से डॉट लगा दिए गए हैं, तो वो होती है हमारी इनफाइनाइट एपी। फाइनाइट एपी में लास्ट टर्म हमें दी गई होती है, लेकिन इनफाइनाइट एपी में लास्ट टर्म नहीं होती है। इसी से आप इसी तरीके से अंतर पहचान सकते हो फाइनाइट और इनफाइनाइट एपी के बीच में। तो ये जो दो एग्जाम्पल हैं ये हो जाएंगे हमारे इनफाइनाइट एपी के, क्योंकि इनके आगे डॉट्स लगाए गए हैं, यानी कि जो भी इनकी टर्म्स हैं आगे इसी तरह से कंटिन्यू चलती रहेंगी, इसमें भी और इसमें भी इनकी लास्ट टर्म हमें कभी भी नहीं मिलेगी, ये इसी तरह से कंटिन्यू रहेंगी। ये हो जाएगी हमारी फाइनाइट एपी, क्योंकि लास्ट टर्म हमें मिल गई है, इनकी लास्ट टर्म नहीं है, इसमें आगे सो ऑन लिखा गया है, मतलब ये डॉट्स लगाए गए हैं, इसका मतलब है कि आगे टर्म्स चलती रहेंगी। तो ये हो जाएंगे हमारे इनफाइनाइट एपी के एग्जाम्पल्स है। अभी एपी के जो और कॉन्सेप्ट हैं उनको भी हमें समझना है, तो उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर।
इंट्रोडक्शन वीडियो से आपके जो भी कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाते हैं। उसके बाद कॉन्सेप्ट का यूज करके आपको बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी होगी। प्रैक्टिस करने के लिए आपको चाहिए एक Question Bank, और Oswal गुरुकुल का ये Question Bank सबसे बेस्ट है मैथमेटिक्स और साइंस के लिए। जो भी ये Question Bank है इसमें एमसीक्यू भी दिए गए हैं, केस बेस्ड वाले, यानी कि लेटेस्ट सिलेबस और लेटेस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग इसको डिजाइन किया गया है। इससे आपको प्रैक्टिस करनी होगी। प्रैक्टिस करने के बाद जो भी आपकी परफॉर्मेंस है ना वो इंप्रूव हो जाएगी और एग्जाम का रिजल्ट बेहद शानदार रहेगा। सो इसको परचेज अगर करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या फिर डायरेक्ट अमेज़न पे जाओ, सर्च कर लो Oswal गुरुकुल Question Bank से परचेज कर लो और बहुत सारे क्वेश्चंस की इससे प्रैक्टिस करके एग्जाम की परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर लो। एपी के क्वेश्चन भी इसमें बहुत सारे दिए गए हैं तो उनकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है ना। तो अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पर। अब यहां पर बात करते हैं जो भी हमारी एपी होती है उसकी जनरल फॉर्म किस तरह से होती है। जनरल फॉर्म को अगर हमने समझ लिया तो बहुत सारे कॉन्सेप्ट हमारे कवर हो जाएंगे। तो जो भी हमारी एपी होती है, यहां पर दो जनरल फॉर्म लिखी गई हैं, हम एक से भी काम चला सकते थे, लेकिन दोनों मैंने इसीलिए लिखी हैं ताकि आपको क्लियर रहे, कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाए। तो जो भी हमारी ये एपी दी गई है ना, ऊपर वाला होगा इनफाइनाइट एपी की जनरल फॉर्म, नीचे वाली होगी फाइनाइट एपी की जनरल फॉर्म। फाइनाइट एपी में क्या होता है, लास्ट वाली जो टर्म होती है वो हमें दी गई होती है, और इनफाइनाइट एपी में लास्ट वाली टर्म हमें गिवन नहीं होती है। लास्ट में बस इस तरह से डॉट्स लगा दिए जाते हैं, it means so on, इसी तरह से ये आगे कंटिन्यू रहेगी। अब यहां पर जो भी जनरल फॉर्म है ना उसको समझने के लिए हमें कुछ टर्म्स को समझना पड़ेगा। जैसे ए जो होता है वो हमारी एपी की फर्स्ट टर्म होती है। इसी तरह से डी जो है उसको कॉमन डिफरेंस कहा जाता है। एक टर्म से दूसरी टर्म का जो डिफरेंस है उसी को हम कॉमन डिफरेंस कहते हैं। ए एन जो है उसको लास्ट टर्म कहा जाता है। लास्ट टर्म हमारी किस में मिलती है, सिर्फ फाइनाइट एपी में। लास्ट में ए एन लिखा गया है, it means last term होगा इसका मतलब। और एन होता है नंबर ऑफ टर्म्स, यानी कि जो भी हमारी एपी है उसमें टोटल कितनी टर्म्स हैं उसको हम एन से डिनोट करते हैं। अब जो भी हमारी ये जनरल फॉर्म है ना, इसको देखो, ये वाली जनरल फॉर्म और ये वाली जनरल फॉर्म दोनों में डिफरेंस क्या है कि इसमें लास्ट टर्म दी गई है और इसमें लास्ट टर्म गिवन हमें नहीं है। अब यहां पर कुछ चीजें मैं एक्सप्लेन करता हूं, काफी इंपॉर्टेंस रखती हैं वो। जो भी हमारी एपी की फर्स्ट टर्म है इसको हमें ए कहा जाता है, यहां पर ए लिखा गया है तो इसको ए ही कहा जाता है। जो भी हमारी सेकंड टर्म है वो होती है ए प्लस में डी, यानी कि फर्स्ट टर्म में कॉमन डिफरेंस जो हमने डी से डिनोट किया है उसको ऐड कर देते हैं ना, तो ये हो जाती है हमारी सेकंड टर्म जिसको हम ए टू से डिनोट करते हैं। इसी तरह से ए प्लस टू डी ये होती है हमारी थर्ड टर्म, इसको हम डिनोट करते हैं ए थ्री से। इसी तरह से नेक्स्ट यहां पर ए प्लस में थ्री डी है, ये होती है हमारी गाइज फोर्थ टर्म जिसको लिखते हैं ए फोर। इसी तरह से ए प्लस फोर डी ये हमारी फिफ्थ टर्म हो जाएगी, जिसको हम डिनोट करेंगे किससे, ये फाइव से। इसी तरह से ये वाली हमारी सिक्स्थ टर्म हो जाएगी, इसको हम डिनोट करेंगे गाइज ए सिक्स से। इजी है ना बिल्कुल। जो भी हमारी फर्स्ट टर्म है वो ए होती है, second term A two, third term A three, fourth term A four, fifth term A five और सिक्स्थ टर्म होती है ए सिक्स है। और लास्ट टर्म जो होती है उसे कहा जाता है ए एन, यानी कि last term of A P. यहाँ पर जो भी हमारी ये ए पी है, बिल्कुल यही चीजें इसमें भी होंगी। ये हमारा ए, ये हमारी ए टू, ये हमारी ए थ्री, ये हमारी ए फोर, ये हमारी ए फाइव, ये हमारी ए सिक्स है। बस लास्ट टर्म फाइनाइट एपी में होती है और इनफाइनाइट एपी में लास्ट टर्म नहीं होती है। अब यहाँ पर मान लो हमें ए की वैल्यू दी गई है, ठीक है, कोई हमें एपी बनानी है, हमें ए की वैल्यू दी गई है थ्री और डी की वैल्यू दी गई है हमें यहाँ पर फाइव है, तो हमें पता करना है कि एपी क्या होगी हमारी, हम किस तरह से एपी बना सकते हैं। सबसे पहले वाली टर्म हमारी ए इक्वल्स टू में थ्री तो एज इट इज आ जाएगी। अगर हमें ए टू फाइंड करना है, फर्स्ट टर्म ए हमने यहाँ पर फाइंड कर ली, ए टू यानी कि हमें सेकंड टर्म फाइंड करनी है, तो इस तरह से लिखेंगे ए टू इक्वल्स टू में ए टू के लिए हम ए प्लस में डी लिखेंगे, ठीक है, ये आ गया हमारा ए प्लस में डी। अब इसमें वैल्यूज पुट कर देंगे, ए की वैल्यू थ्री पता है, डी की वैल्यू हमें फाइव पता है, तो ए की जगह पर आ जाएगा थ्री, डी की जगह पर आ जाएगा फाइव है। जो भी हमारा ए टू है थ्री प्लस में फाइव ये हो जाएगा एट। इसी तरह से ए थ्री की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। ए थ्री के लिए हम लिखेंगे ए प्लस में, यहाँ पर देखो ए थ्री क्या है, ए प्लस में टू डी दिया गया है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम टू, उसके बाद आ जाएगा हमारा डी। तो यहाँ पर इसको कैलकुलेट करेंगे वैल्यूज पुट करने के बाद। जो भी हमारा ए है उसकी जगह पर हम थ्री ही रखेंगे, जो भी हमारी फर्स्ट टर्म है थ्री आ जाएगी, उसके बाद प्लस का साइन लगा करके टू डी करना है हमें, डी की वैल्यू फाइव रखनी है, तो टू यहाँ पर एज इट इज, उसके बाद डी की वैल्यू फाइव आ जाएगी। अब इसको कैलकुलेट करना है, इन शॉर्ट कैलकुलेट कर लेते हैं। फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे टेन हो जाएगा, टेन में थ्री प्लस कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा थर्टीन। इसी तरह से अगर हम ए फोर फाइंड करते हैं तो क्या मिलेगा हमें, फॉर्मूला हमारा क्या हो जाएगा ए फोर के लिए, ए प्लस में यहाँ पर फोर्थ वाली टर्म हमारी क्या है, ए प्लस में थ्री डी है, तो यहाँ पर लिखेंगे थ्री, उसके बाद ब्रैकेट में आ जाएगा डी। यहाँ पर कैलकुलेशन करेंगे, ए की वैल्यू थ्री रहेगी, प्लस में ये वाला थ्री हमारा एज इट इज आ जाएगा। इसके बाद जो भी हमारा डी है उसकी जगह पर वैल्यू पुट करनी है हमें फाइव, तो यहाँ पर फाइव रखा। अब इसको सोल्व करना है, फाइव थ्री जा होता है फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस में थ्री करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा गाइज यहाँ पर एटीन है। यानी कि जो भी हमारी ए पी है वो किस तरह से पता करेंगे हम, क्या होगी हमारी ए पी। फर्स्ट टर्म सबसे पहले लिखी जाती है तो यहां पर आ जाएगा हमारा थ्री, कोमा लगा लेंगे, उसे नेक्स्ट टर्म यहां पर एट आई है तो यहां पर एट आ जाएगा, कोमा लगा के उससे नेक्स्ट वाली टर्म हमारी ए थ्री जो है उसको लिखेंगे। इसके बाद इससे नेक्स्ट वाली टर्म ए फोर हमारी एटीन आ गई है, इससे नेक्स्ट वाली टर्म हमारी क्या होगी। देख सकते हो थ्री में फाइव ऐड किया तो एट आया, एट में फाइव ऐड किया तो थर्टीन आया, थर्टीन में फाइव ऐड किया तो एटीन आया। अब एटीन में फाइव ऐड करेंगे तो यहां पर आ जाएगा हमारा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में फाइव ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी एट। इसी तरह से हमारी एपी चलती रहेगी। ये हो जाएगी हमारी एपी इस वाली कंडीशन के लिए। अगर ए की वैल्यू थ्री है और डी की वैल्यू फाइव है तो ये हमारी एपी हो जाएगी। अब यहां पर एक बात और आ जाती है कि डिफरेंस कैसे फाइंड करना है। डिफरेंस कौन सा? कॉमन डिफरेंस है, ठीक है। कॉमन डिफरेंस हमें कैसे फाइंड करना है? मान लो अगर हमें मतलब एक और एग्जांपल ले लेते हैं, डी को यहां से रब कर देता हूं। मान लो हमें यहां पर कोई एपी दी गई है, ठीक है, ये हमारी एपी यहां पर गिवन है फोर एट ट्वेल्व, इसके बाद सिक्सटीन, इसी तरह से आ जाएगा यहाँ पर ट्वेंटी एंड सो ऑन। हमें बता पूछा गया है कि हमें डी की वैल्यू फाइंड करनी है, डी यानी कि कॉमन डिफरेंस हमें फाइंड करना है। तो कॉमन डिफरेंस फाइंड करने के लिए क्या किया जाता है, ए टू माइनस ए किया जाता है। यहां पर हमारी ए टू क्या हो जाएगी, ए टू की वैल्यू यानी कि सेकेंड टर्म हमारी एट हो जाएगी, उसमें से हमें ए यानी कि फर्स्ट टर्म को माइनस करना है। ए टू हमारा एट है, उसके बाद ए हमारा फोर है, एट में से फोर को माइनस करेंगे तो कॉमन डिफरेंस की वैल्यू यहां पर हमारी फोर आ जाएगी। इसको दोबारा से रीचेक भी कर लेंगे। रीचेक करने के लिए क्या करेंगे, डी यहां पर एज it is रखेंगे। डी फाइंड करने का एक और तरीका है, हमेशा ए टू में से ए वन करना जरूरी नहीं है, हम ए थ्री माइनस में ए टू भी कर सकते हैं, यानी कि ए थ्री माइनस में ए टू करेंगे। अब यहां पर देखो क्या हमें आंसर में मिलता है। थर्ड टर्म में से मुझे सेकंड टर्म को माइनस करना है। थर्ड टर्म ट्वेल्व है, सेकंड टर्म एट है, तो यहां पर आ जाएगा हमारा ट्वेल्व माइनस में एट करेंगे तो यहां पर भी हमारा फोर आएगा। हर जगह पर हमारा जो भी डिफरेंस है वो फोर हमें मिल रहा है, तो इस एपी ये हमारी एक एपी होगी। कोई भी हमारी एपी कब होती है, जब कॉमन डिफरेंस सेम रहे। यहां पर भी हमारा डिफरेंस सेम आया, यहां पर भी डिफरेंस सेम आया, तो ये हमारी एक एपी हो जाएगी। और कॉमन डिफरेंस कैसे फाइंड करना है ये भी मैंने आपको बता दिया है। अब जो भी हमारी एपी है इसके कुछ फॉर्मूले भी हैं, बहुत इजी इजी से फॉर्मूले हैं, उनको समझने के लिए मूव करते हैं गाइज नेक्स्ट पेज पर। एपी में दो ही फॉर्मूले हैं। अगर इन दोनों फॉर्मूलों को आपने अच्छी तरह से समझ लिया और कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हो तो एपी का कोई भी क्वेश्चन आपको डिफिकल्ट नहीं लगेगा। ज्यादातर जो एपी में क्वेश्चंस हैं वो फॉर्मूला बेस्ड ही हैं, तो फॉर्मूलों को ध्यान से समझ लेना। यहां पर हमें दिया है find the number of terms, find the last term. अगर हमें लास्ट टर्म फाइंड करनी हो या नंबर ऑफ टर्म्स फाइंड करनी हो तो हमारे लिए फॉर्मूला होता है ए एन। ए एन क्या होता है? Last term of AP formula. अगर लास्ट टर्म ऑफ एपी हमें फाइंड करना है तो फॉर्मूला होगा ए प्लस में एन माइनस वन इंटू में डी। ए हमारी फर्स्ट टर्म होती है, एन हमारा नंबर ऑफ टर्म्स होती है, डी हमारा कॉमन डिफरेंस होता है। सारी चीजें मैंने पीछे वाले पेज पर बता दी हैं।
अब मान लो जो भी हमारा ये फॉर्मूला है इसके लिए हमें ये एपी दी गई है। एपी में फर्स्ट टर्म 5 है, सेकंड टर्म 8 है, उससे नेक्स्ट टर्म 11, 14, 17, 20 एंड लास्ट में हमें ए ट्वेल्व यानी कि इस एपी में टोटल 12 टर्म्स हैं ये कहा गया है। अब जो भी इसकी ट्वेल्थ टर्म होगी ये हमें फाइंड करना है। तो कैसे किया जाएगा, इस वाले फॉर्मूले का यूज कैसे करना है वो समझो। देखो सिंपल सी बात है, सबसे पहली टर्म हमें 5 दी गई है तो ए यानी कि फर्स्ट टर्म हमारी 5 है, यहां पर लिख लेंगे। इसके बाद कॉमन डिफरेंस क्या है वो लिखेंगे। कॉमन डिफरेंस कैसे फाइंड करते हैं, ए टू माइनस में ए करे आ जाता है। तो यहां पर देखो ए टू हमारा एट है, इसमें से ए को माइनस कर देंगे, एट माइनस में फाइव करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे एट माइनस में फाइव है, तो जो भी हमारा डी है उसकी वैल्यू आ जाएगी यहां पर थ्री। ए की वैल्यू हो गई हमारी फाइव, डी की वैल्यू हो गई हमारी थ्री। इसके बाद एन की वैल्यू हमें देखनी होगी, फॉर्मूले में एन भी तो है, एन की वैल्यू हमें देखनी होगी, तो एन लिखेंगे इक्वल्स टू में। एन क्या होता है, नंबर ऑफ टर्म्स है। इसमें यहां पर देखो ट्वेल्व लिखा गया है, it means number of terms इस वाली एपी में कितनी है, ट्वेल्व टर्म्स हैं, तो यहां पर आ जाएगा हमारा ट्वेल्व। हमें ए पता है, डी पता है, एन पता है, तो हम ए एन इजीली फाइंड कर सकते हैं। यहां पर देखो फॉर्मूले में टोटल हमारी चार टर्म है, ए एन, ए एन और डी। अगर हमें इनमें से कोई भी तीन चीजें दी गई हैं, एक चीज हमें इस फॉर्मूले से बची हुई फाइंड कर सकते हैं, कोई भी तीन चीजें दी गई हों। अगर हमें ये वाली तीन चीजें दी गई हों तो हम डी फाइंड कर सकते हैं, अगर हमें ये वाली तीन चीजें दी गई हैं तो हम ए एन फाइंड कर सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की इसमें से आपको प्रैक्टिस कर लेनी है। फॉर्मूले का यूज करके हम ए एन की वैल्यू फाइंड करेंगे, यानी कि जो भी लास्ट टर्म है उसको हम फाइंड करेंगे। तो फॉर्मूला यहां पर मैं लिख देता हूं, ए एन इक्वल्स टू में यहां पर आ जाएगा हमारा ए प्लस में एन माइनस वन डी। इस फॉर्मूले में हमें पुट करनी है वैल्यूज। ए की वैल्यू क्या होगी, यहां पर पुट करते हुए चलेंगे। देखो यहां पर सबसे पहले ये वाला ए हमारा एज it is आ जाएगा, उसके बाद ये वाला एन है, एन की जगह पर हमें ट्वेल्व पुट करना है, तो यहां पर आ जाएगा हमारा एन की जगह पर ट्वेल्व। देन ये वाला ए है, इसकी जगह पर हम पुट कर देंगे फाइव, उसके बाद प्लस का साइन लगा करके एन माइनस वन है, एन की वैल्यू ट्वेल्व हमारे लिए है, तो यहां पर आ जाएगा ट्वेल्व माइनस का वन एज it is, और जो भी हमारा यहां पर डी है उसकी वैल्यू हो जाएगी यहां पर जो हमने फाइंड की है थ्री, तो यहां पर आ जाएगा थ्री। अब इसको कैलकुलेट कर लेंगे, कैलकुलेशन बिल्कुल सिंपल रहेगी हमारी। ये हो जाएगा हमारा फाइव प्लस का साइन एज it is, twelve में से वन को माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा इलेवन, उसके बाद जो भी हमारा थ्री है इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव हमारा एज it is plus का साइन लगा लेंगे, इलेवन थ्री जा ये हो जाएगा हमारा थर्टी थ्री, फाइव प्लस में थर्टी थ्री करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा थर्टी एट, यानी कि जो भी हमारी ट्वेल्थ टर्म है, यहाँ पर लिख देता हूँ ए ट्वेल्व, यानी कि जो भी ट्वेल्थ टर्म है वो हो जाएगी हमारी थर्टी एट, ये हो जाएगा हमारा आंसर। कैसे फॉर्मूले का यूज करना है आई होप आपको इस एग्जांपल से समझ में आ गया होगा। अब आ जाते हैं नेक्स्ट वाले फॉर्मूले पर। नेक्स्ट वाला फॉर्मूला क्या है, sum of first n terms of AP. जो भी हमें यहाँ पर एपी में टर्म्स दी गई हैं, अगर इन सभी टर्म्स को हम ऐड कर दें तो क्या आंसर हमें मिलेगा, उसके लिए यूज करना है हमें ये वाला फॉर्मूला। और इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक भी बताऊंगा, एक फॉर्मूला और बनता है इसी का यूज करके, वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी हम सिर्फ यही वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। जो भी हमारा sum of first n term of AP है उसको कैपिटल एस से डिनोट करते हैं, तो यहां पर इसमें वैल्यू पुट करेंगे। हमें इसी एपी की जो भी टर्म्स हैं उन सभी टर्म्स को ऐड करने पर क्या आंसर मिलेगा, इसी को हम सोल्व करेंगे, सम फाइंड करेंगे सारी की सारी टर्म्स का इस फॉर्मूले का यूज करते हुए। तो वैल्यू पुट करते हैं, यहाँ पर n बाई टू है, n की वैल्यू हमारी ट्वेल्व है, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा ट्वेल्व अपॉन में टू, बड़ा वाला ब्रैकेट लगा लेंगे, टू आ जाएगा। उसके बाद a की वैल्यू यहाँ पर फाइव है, तो यहाँ पर रखेंगे हम फाइव, उसके बाद प्लस का साइन लगा करके ब्रैकेट लगा लेंगे, n माइनस में वन है, n हमारा ट्वेल्व है, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा ट्वेल्व माइनस का one as it is, bracket close करेंगे और उसके बाद आ जाएगा हमारा d, जिसकी वैल्यू हमने थ्री फाइंड की है, d की वैल्यू रख के, सॉरी d की वैल्यू आ जाएगी हमारी थ्री, ब्रैकेट बंद कर देंगे। अब इसको सोल्व करेंगे। देखो गाइज यहाँ पर टू से ट्वेल्व को कैंसिल कर सकते हैं, टू से ट्वेल्व को कैंसिल करेंगे सिक्स टाइम्स पर, कैंसिल होने पर हमारा सिक्स यहाँ आ जाएगा। उसके बाद बड़े वाले ब्रैकेट में टू को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा टेन, उसके बाद प्लस का साइन लगा करके ट्वेल्व माइनस में वन करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा इलेवन। उसके बाद जो भी हमारा थ्री है इसे इलेवन में ही मल्टीप्लाई होगा, नेक्स्ट वाले स्टेप में इसको परफॉर्म कर लेंगे। अब इसको आगे सोल्व करेंगे तो सिक्स हमारा एज इट इज ब्रैकेट लगा देंगे, ब्रैकेट के बाद जो भी हमारा टेन है वो एज इट इज आ जाएगा। यहाँ पर इलेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा गाइज हमारा थर्टी थ्री, ब्रैकेट क्लोज करेंगे। अब यहाँ पर सिक्स हमारा एज इट इज आएगा, ब्रैकेट के अंदर हमारी वैल्यूज क्या हो जाएंगी टेन प्लस में थर्टी थ्री, ये हो जाएगा हमारा गाइज फोर्टी थ्री, ब्रैकेट हम एज इट इज लगा देंगे। अब नेक्स्ट वाले स्टेप में बहुत सिंपल है, सिक्स को फोर्टी थ्री से मल्टीप्लाई करना है तो फोर्टी थ्री सिक्स ये हो जाएगा हमारा गाइज टू हंड्रेड फिफ्टी एट, यानी कि जो भी हमारी ये एपी हमें दी गई है अगर इस एपी की सभी टर्म्स को हम ऐड कर देंगे तो टू हंड्रेड फिफ्टी एट आंसर में हमें मिल जाएगा। बहुत सिंपल तरीके से हमने इस वाले फॉर्मूले का यूज सीख लिया। अब मैं आपको एक चीज और बताता हूं, अगर हमें लास्ट टर्म दी गई हो, ठीक है, ए ट्वेल्व की बजाय हमें ये बोला जाता कि जो भी हमारा ए ट्वेल्व है वो थर्टी एट दिया गया है। लास्ट टर्म जो होती है ना, उसको ए एन कहा जाता है, उसको हम एल भी डिनोट कर सकते हैं। अब एक फॉर्मूला मैं आपके लिए और लिख देता हूं, sum of first n terms of AP के लिए, यहां पर लिख देता हूं। फॉर्मूला क्या होगा, एस इक्वल्स टू में एन बाई टू, उसके बाद ब्रैकेट आ जाएगा हमारा, उसमें आएगा ए प्लस में L. Last term of AP, last term जो होती है एपी की उसको कहा जाता है गाइज एल भी उसको कहा जाता है। ज्यादातर हम उसको ए एन से डिनोट करेंगे, लेकिन अगर हम सम फाइंड कर रहे हैं और लास्ट टर्म हमें दी गई है तो उसे हम एल से भी शो कर सकते हैं। चेक कर लेते हैं, यहां पर एल की वैल्यू अगर हम पुट करेंगे तो क्या सेम आंसर हमारा मिलेगा। देख सकते हैं यहां पर देखो एन की वैल्यू हमारी 12 ही रहेगी, सो यहां पर आ जाएगा हमारा 12 अपॉन में 2, उसके बाद ब्रैकेट के अंदर जो भी हमारा ए है उसकी वैल्यू हो जाएगी 5, देन प्लस में जो भी हमारा एल है, एल यानी कि last term of AP, AP की लास्ट टर्म अगर हमें गिवन है तो ही ये वाला फॉर्मूला यूज किया जा सकता है। मान लो हमें दी गई है 38, तो यहां पर आ जाएगा हमारा 38, ब्रैकेट बंद करेंगे, सोल्व करेंगे, 12 यहां पर 2 से कैंसिल हो सकता है, 12 को 2 से कैंसिल करेंगे यहां पर 6 से, तो यहां पर हमारा 6 आ जाएगा, ब्रैकेट के अंदर 5 प्लस में जो भी हमारा 38 है, 5 प्लस में 38 करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 43। अब यहां पर जो भी 6 है इसको 43 से मल्टीप्लाई करेंगे, सेम हमारी सिचुएशन आ गई है, तो ये हो जाएगा हमारा 258। तो इस वाले पेज पर मैंने आपको दो नहीं तीन फॉर्मूले बताए हैं, जो भी हमारा A N equals to A plus N minus one D, ये वाला फॉर्मूला। अगर हमें सम फाइंड करना है ए पी की सभी टर्म्स का तो उसके लिए ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। अगर ए पी में लास्ट वाली टर्म हमें गिवन है और उनका सम हमें फाइंड करना है तो उसके लिए ये वाला फॉर्मूला फाइंड कर लेंगे। ये वाला फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है, काफी कम टाइम लगता है अगर ये फॉर्मूला हम यूज करते हैं जब लास्ट टर्म हमें दी गई हो। तो जो भी फॉर्मूले थे एपी के वो हमने डिस्कस कर लिए हैं एग्जाम्पल्स के साथ। तो फॉर्मूला वाला कॉन्सेप्ट हो जाता है इस चैप्टर का कंप्लीट। इन्हीं दोनों फॉर्मूले और एग्जाम्पल्स के साथ जो भी इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन है वो हो जाता है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा सारे के सारे कॉन्सेप्ट आपने समझ लिए होंगे। अगर समझ लिए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर देना, अपने क्लासमेट के साथ शेयर कर देना, जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। क्लास 10 से रिलेटेड जो भी एजुकेशनल कंटेंट है, वीडियोस हैं चैनल पर इसी तरह से आती रहेंगी। इसके अलावा जो भी चैप्टर नंबर 5 Arithmetic Progression की अदर वीडियोस हैं जिनमें एक्सरसाइजेज को सोल्व कराया गया है, उन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना। सो, इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं आपसे इसी तरह की नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में।